हलो डियर स्टुडेंट्स अभी हम कर रहे हैं आरेस अगरवाल जी की बुक 9th क्लास मैथ और इस बुक के अंदर चप्टर नमबर है 3 चप्टर नाम है फैक्टराजेशन ओफ पॉलिनोमियल्स एक्सेसाइज है 3C का कोस्टन नमबर 20 अभी हम करेंगे तो इस कोस्टन में क्या ह है किस प्रकार से इसका सोलूशन होगा क्या होगा वो देखिए और समझिए यहां पर सोलूशन के लिए पहले आपको लिखना होगा कोस्टन को खुद एक्सक्वेर माइनस का 26X प्लस में 133 अब आपको करना है जो बाकी का पार्ट अभी यह रफली करना है मतलब यहां यह तो रिखी लिदी दीजिए कुछ में कोई दिक्कत नहीं है कि A की वैल्यू 1 है B की वैल्यू माइनस की 26 है और जो C की वैल्यू है वो 133 है अब यह रफ करने का है कि A C हमें निकालना है 1 मल्टिप्लाई में हमें करना है C को 133 ठीक है तो अब आपको यहां पर तो फिर अब यहां पर क्या है कि A C की वैल्यू जोगी पोजिटिव आई है तो इसका मतलब एड करने पर आपको मिलना चाहिए यह माइनस का 26 B की वैल्यू मिलनी चाहिए माइनस का 26 और मल्टिप्लाई करने पर वही 133 मिलना चाहिए तो ऐसा पाने के लिए यह सब चीज करने के लिए आपको क्या करना होगा आपको सिंपल इसके फैक्टर्स निकालने होगे 133 के factors अगर आप निकाले तो 1 से start कर दीजिए 1 multiply 133 add करने पर आपको मिल रहा है 134 आपके काम का नहीं है फिर जो दूसरा है दो factor यह होगे अब यह काम के नहीं है तो 2 के 2 के बाद 1 के बाद आप next number की तरह बढ़ते है 2 क्योंकि यह old number है इसलिए 2 से तो divisible नहीं होगा तो 2 इसका factor नहीं है तो 2 से हटा दीजिए अब इन 3 डिजिट को plus करो तो 7 बनता है जो कि 3 से divisible नहीं तो 3 से भी divisible नहीं होगा 4 से तो बिल्कुल भी divisible नहीं होगा क्योंकि 1 के कर चुके 2 कर चुके 3 कर चुके और फॉर्थ जो बनता हो यह 4 है यह 4 से डिजिबल नहीं होगा क्योंकि यह एक old number है 5 से यह divisible नहीं है क्योंकि इसके last में ना तो 0 है ना 5 है तो 5 से डिजिबल नहीं है 6 से क्योंकि यह एक old number है तो यह 6 से तो divisible बिल्कुल भी नहीं होगा 7 से हाँ 7 से ये डिविजबल है 7 से करें हम इसको तो 7 बंजा 7 79063 तो अब आप देख पा रहे हैं बिल्कुल clearly दोनों को add करके हमें 26 मिल रहा है multiply करने पर 133 मिल रहा है तो जो ये दोनों factors है ये आपके काम के है तो क्योंकि अब बात ये है कि addition तो तब होती है जब दोनों ही निसान same हो अब ये दोनों निसान कोन से होंगे ये decide करेगा b b का जो निसान होगा वही निसान दोनों टुकड़ों के होंगे फिलहाल यहाँ जो b है वो negative है तो दोनों की निसान माइनस के होंगे, वो लिक क्लियर है, ओके तो फिर आगे भढ़ते हैं, हमें टुकड़े मिल चुके हैं, x क्योर माइनस में, splitting the middle drum method हमने इस्तमाल किया है, middle drum को हमने split कर दिया, और वो जो split किया, तो ये टुकड़े आई है, माइनस के 7x, माइनस का 19x, प्लस का 133, आप देखेंगे, माइनस 7 और माइनस 19 को एड़ करें, तो माइनस का 26 मिल रहा है, और इन दोनों को आप जब multiply करें, तो प्लस का 133 मिल रहा है, अब इतना clear हो चुका है आपको, तो अब आगे भड़ सकते हैं, दोनों में जो भी common निकल रहा है, वो common निकालेंगे, इधर common निकल रहा है, x और इधर common निकल रहा है, माइनस का 19, मैंने minus क्यो लिया, क्योंकि मुझे यहाँ पर माइनस का निसान, क्योंकि इस bracket में common लेने के बाद, यहाँ माइनस आएगा, और अगर नहीं, तो आप इसको दूसरे रूट में भी कर सकते हो, लेकिन हम दूसरी तरफ नहीं बढ़ेंगे, confusion हो जाएगा, इसलिए मैं ऐसा ही कर रहा हूँ, जैसा कि करते आएं हैं, ठीक है, अब आप यह देखिए, कि चलो दूसरा भी बता दूँगा, आपको डाउट रखो, 9th क्लास में, और अगर आप कर रहे हो, तो इसका मतलब आप typical to typical sums करने के लिए तयार हो, और आपको हर तरीके से अच्छे से समझना है, इसके लिए फिर आप समझ लीजेगा, बता दूँगा वो भी मैं आपको, और फिर x common ले लेंगे, तो आपको मिलता है, यहाँ x square जो common लिया है, उसी से हम divide कर देंगे, x से, और यहाँ पर मैंने minus 19 common लिया, और minus का 19 x by में minus का 19 आएगा, और दूसरे में 133 by में minus का 19 आएगा, अच्छा चल यह इतना हो गया, अब अगर मान लिया कि आपने minus का 19 common ना ले करके, यहाँ पर प्लस का 19 common लिया होता, तो गलती कहां हो जाती, क्योंकि फिर एक step और आगे बढ़ते, फिर आपको clear हो जाएगा, x common लेने के बाद आपको मिलता है यहाँ पर इन दोनों से आपको मिलता है x, क्योंकि x square के अंदर से x को हटा देंगे, मतलब एक power कम हो जाएगी, ठीक है, और यहाँ पर यह x कट गया, और आपको मिलता है minus का 7, minus का 19, और इधर minus से minus cancel 19, 19 cancel आपको मिला x minus से, जो minus और plus यह minus हो जाएगी, और यहाँ 19 बंजा 19, 19, 17, 133, तो x minus 7, अगर अमान लेते हैं, आपने यहाँ पर plus 19 लिया होता, तो यहाँ पर भी plus होता, यहाँ पर भी plus होता, यहाँ पर भी plus होता, राइट, और जो यहाँ पर फिर क्या दिक्कत हो जाती, यहाँ तो minus होता, यहाँ पर माइनस रहा जाता अगर आपने प्लस 19 लिए है तो यह हो जाता और यह माइनस का एक्स मिलता और यहाँ भी प्लस का स्यावन मिलता तो अब दोनों सेम करने के लिए आपको फिर माइनस कोमन लेना पड़ता तो यहां पर यह फिरी स्टेप को करना पड़ता प्लस 19 जाए आपको माइनस का 19 लिखना पड़ता समझ में आया आपको एक बार दुबारा से देख लिजिए कि आपने ऐसा क्यों किया मतलब हमने माइनस का 19 कोमन चोन लिया उस चीज को आप समझे तो आपको clearly सारी बात जो है वो समझ में आ जाएगी जरा देखिए ध्यान से कि अगर मान लिया कि आपने minus 19 की बजाए plus 19 common लिया होता तो यहाँ पर minus का है और इधर plus का मिलता आपको plus का 19 यह plus का होता आपको क्या मिलता आपको मिलता bracket के अंदर plus 19 common लियने पर इधर minus का x को 19 से तो 19 कट चुका है और एक तो minus बचा और एक x बचा तो आपको मिलता minus का x और यहाँ पर plus है तो plus का plus रहेगा तो यह plus हो जाता तो दोनों ब्रेक्टों में सेम चीज़ मिलनी चाहिए ना इधर तो x minus 7 मिल रहा है और इधर minus x plus 7 मिल रहा है दोनों सेम नहीं है दिक्कत होती फिर भी आपको minus कोमन लेना पड़ता और minus कोमन लेने के बाद में एक स्टा बढ़ जाता और यह plus वाला जो है फिर आप minus करते औ और यहाँ पर आपको वही x minus 7 मिलता माइनस कोमन लेने पर तो यह एक काम भड़ी गया ना इसलिए मैंने इसको पहले ही यह चीज़ कर दी क्लियर हुआ आपको ओके साइद कोई डाउट रह गया हो तो फिर भी आप कमेंट में कह सकते हैं x minus 7 कोमन लिया है तो अब दोनों के अंदर से x minus 7 को हमने बाहर निकाल लिया प्रेगिट के अंदर जो लिखा जाएगा वो होगा जो बच वी जी यहाँ x बचा है और यहाँ minus का 19 बचा है तो x minus 19 और यह आपका जो है answer हो जाता है hope so आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा फिर भी कोई doubt रह जाए तो आप प्लीज कमेंट कीजिए गा मैं आपके कमेंट का जवाब दूँगा और share कीजिए अपने दोस्तों को हो ताकि उनको भी इससे फाइदा हो सके like जरूर कर दीजि वीडियों में जिस्विम करेंगे नेस्ट को स्लेशन और वेसे ग्रेट टाइग बाइए